जेकारा सिंगियां वाले बाबाजी का बोलिजे शीरी बाबाजी की तो भबो जब बारिश बढ़ती है तो उसके जो भूंदे होती है कितनी? शोटी शोटी होती है लेकिन उन भूंदों का बार बार बरसना नतियों में बहाब का बारण बन जाता है तो अगर हम अच्छे काम के लिए शोटी शोटी प्रयास भी करें तो भी हम अपनी जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं और पानी की भूंद होती है जब तक्ता तुवा होता है उसके उपर पढ़ती है तो एक दमी जल जाती है अगर गुलाब के फूल के उपर पढ़ती है तो क्या होता है? चमक जाती है अगर सीब के उपर पढ़ती है तो मौशी बन जाती है बक्तो तो पानी तो वो ही है लेकिन उसकी जैसी संगत के उपर पढ़ा बैसा ही रूपदारन कर लिया तो इंसान का भी बैसा ही है बक्तो जो जैसी संगत में बढ़ता है वो ऐसा ही बन जाता है बन जाता है किने हैं अब सीमंट होता है सीमंट को आप क्या करते हैं? जब बोते हैं तो वो नर्म हो जाता है और जब है उसको लगा देते हैं तो वो दूसरी चीज़ को सीकूरने के लिए कि ठोक पठोर बन जाते हैं तो बैसे स्मिट की तरह हमारे रिष्टे होती हैं जब हमने किसी रिष्टा बनाना है तो हमें उसमें स्मिट की तरह गुल की नमर होना पड़ेगा और जब उसको निभाने है तो स्मिट की तरह ठोर होना पड़ेगा ना और जब जो तस्वीर होती है उसका प्यार जब फोटो में आपके साथ किसी के तस्वीर लगी होती है तो सामने बाला सोचते है कि फोटो इसके साथ फोटो इसको उसके साथ बड़ा प्यार है ना प्यार जिताया नहीं जाता फोटो में लगी तस्वीर से प्यार जिताया जाता है दूसरों की समझी हुई तखलीब से तो दूसरों की तखलीब को जरूर समझे नहीं ठीक है और सोनना तो सोनना ही होता है लेकिन सोनने को भी सुनेर रात को किसी में रखता है लोही की तजोरी में तो देखो सोनने को भी लोही की तजोरी में रात को रहना करता है तो इंसान अपने आपको ये न सोचे कि हमेशा मैं अच्छ ही रहूँगा या जवान ही रहूँगा कभी उसे बूटा भी होना पड़ेगा तो सोनन तुजोरी में रहता है फिर भी वो सोनन रहता है वो change तो नहीं ہو जबता है कि रात कुर रख के सुनियाजी तुजोरी में वो फिर बैसे का बैसा ही रहता है तो आप जहां भी रहो किसी के साथ भी उसमें से अपने आपको निकालते रहना ठीक है रहो कैसी भी संक्ती में लेकिन उनके अच्छे कुन को पना लो और बुरे को जो है बोन को ही शोटो ठीक है जे कारा बोना हारी जीदा जे कारा गुभादे बास्थी जीदा बोली जे शिरी बाप जीदा इक बार फिर बोलनो जे शिरी बाप जीदा